राज्य सरकार का मास्टर स्टॉक प्रदेश के 10 लाख कर्मचारियों को सरकार देगी तीन बड़ी सौगातें। चुनावी साल, प्रदेश के 10 लाख कर्मचारियों को सरकार देगी तीन सौगातें प्रोबेशन में भी 100 प्रतिशत वेतन, मानदेय बढ़ा, डीए एक जनवरी से ही मिलेगा। भास्कर न्यूज़, भोपाल, चुनावी साल में राज्य सरकार प्रदेश के 10 लाख कर्मचारियों को तीन सौगात देने जा रही है। तृतीय और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों का प्रोबेशन पीरियड चार से घटाकर दो साल किया जाएगा। एक दशमलव नौ शून्य लाख आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को नया मानदेय पंद्रह सौ रू और सहायिकाओं को सात सौ पचास रू मिलेंगे। राज्य में अब जब भी डीए बढ़ेगा, वो उसका भुगतान एक जनवरी और एक जुलाई 2023 से ही किया जाएगा। वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा का कहना है कि 2018 के पहले हमने जो लाभ दिए, उन्हें कांग्रेस की सरकार ने 2019 में बंद कर दिया था। इन तीनों सौगातों की घोषणा जल्द हो सकती है। प्रोबेशन पीरियड कांग्रेस सरकार ने चार साल किया था, अब दो साल होगा। 2018 के पहले तक कर्मचारी चयन मंडल, पूर्व में व्यापम से भर्ती होने पर तृतीय चतुर्थ कर्मचारी को ज्वाइनिंग की तारीख से दो साल का प्रोबेशन पीरियड मिलता था। 2019 में कांग्रेस सरकार ने प्रोबेशन पीरियड चार साल कर दिया। इस अवधि को सीनियोरिटी में नहीं जोड़ने का आदेश दिया। इसके तहत कर्मचारियों को पहले साल में 70 प्रतिशत, दूसरे में 80 प्रतिशत, तीसरे में 90 प्रतिशत, चौथे साल में 100 प्रतिशत वेतन दिया जाने लगा। अब भाजपा सरकार इस नियम को बदलने जा रही है। इसमें प्रोबेशन पीरियड 14 से घटाकर दो साल करने जा रही है। सरकारी भर्ती में ज्वाइनिंग से ही कर्मचारी को 100 प्रतिशत वेतन मिलेगा। एक दशमलव नौ शून्य लाख को फ़ायदा मानदेय बढ़कर ग्यारह हजार पाँच सौ और पाँच हजार सात सौ पचास रू हो जाएगा। एक लाख नब्बे हजार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को पंद्रह सौ रू तो सहायिकाओं को सात सौ पचास रू बढ़ा हुआ मानदेय दिया जाएगा। इसकी घोषणा इसी महीने होने की संभावना है। अभी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को दस हजार रू तो सहायिकाओं को पाँच हजार रू मासिक मानदेय मिलता है। बढ़ने के बाद नया मानदेय क्रमशः ग्यारह हजार पाँच सौ और पाँच हजार सात सौ पचास रू हो जाएगा। इन्हें लाडली बहना योजना के एक हजार रुपये हर महीने अतिरिक्त मिलेंगे। 2018 में जब शिवराज मुख्यमंत्री थे, तब उन्होंने मानदेय ग्यारह हजार पाँच सौ रू किया था, लेकिन कांग्रेस सरकार ने मानदेय घटाकर दस हजार रू कर दिया था। सात दशमलव पाँच शून्य लाख को फायदा केंद्र से चार प्रतिशत कम, जब भी बढ़ेगा तो एरियर जनवरी से। सात दशमलव पाँच शून्य लाख कर्मचारियों के बढ़े हुए डीए, महँगाई भत्ता की घोषणा जब भी हो, लेकिन इसका एरियर एक जनवरी से ही दिया जाएगा। अभी केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों का डीए 38 प्रतिशत से बढ़ाकर 42 प्रतिशत किया है, जबकि राज्य कर्मचारियों को अभी 38 प्रतिशत ही डीए मिल रहा है। इस साल चुनाव है, ऐसे में राज्य कर्मचारियों के नए डीए की घोषणा जल्द की जा सकती है। वित्त विभाग से कहा गया है कि कर्मचारियों को केंद्र द्वारा बढ़ाए गए चार प्रतिशत डीए को एक जनवरी से ही दिए जाने के बारे में परीक्षण करें। इसमें एरियर का कितना भुगतान करना पड़ेगा, इसका भी परीक्षण कर लिया जाए।